कसौली के उत्तरी ढलान पर स्थित थी बेजा रियासत, लाल ईंटों व बलुआ पत्थरों से बना महल करता है आकर्षित। कसौली छावनी की तलहटी में बसी BejaThakurai KuthadRiyast के दक्षिण और MehlogRiyast के पश्चिम में स्थित थी। इसके पूर्व में patialaRiyast व कसौली छावनी, जबकि दक्षिण में भी patialaRiyast का कुछ भाग लगता था। इस छोटी सी रियासत का कुल क्षेत्रफल लगभग 10 वर्ग किलोमीटर था। बेजा की आबादी सन 1881 में मात्र 590 थी। BejaThakurai की स्थापना दिल्ली के पड़ोस के तुनार गोत के तन्व वंशीय राजा ढोलपाल के वंशज ने की थी। जानकारी के अनुसार ढोलपाल की 43वीं पीढ़ी के गर्वचंद ने बोहच के स्थानीय राणा के ऊपर आक्रमण करके उसकी ठाकुराई को कब्जा लिया था। इसके साथ ही उसका बेजा क्षेत्र पर भी अधिकार हो गया। बेजा कई वर्षों तक कहलूर, अब बिलासपुर के अधीन रहा, मगर 1790 में हंडूर रियासत नालागढ़ ने कहलूर रियासत को हरा दिया तो बेजा ने भी अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया। गोरखों के आक्रमण के समय बेजा के शासक मानचंद 1773 से 1817 थे। वह जड़ी बूटियों के भी अच्छे ज्ञाता थे। इस शासक ने कई जख्मी गोरखों का इलाज किया, जिससे प्रसन्न होकर गोरखा सेनापति AmarSinghThapa ने मानचंद को उसकी ठाकुराई की सनद देकर राणा की उपाधि दी। बाद में गोरखा आक्रमणकारियों को इस क्षेत्र से भगाने के लिए मानचंद ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया। ब्रिटिश सरकार ने 4 सितंबर 1815 को सनद जारी कर दोबारा बेजा को ठाकुर उपाधि के अधीन स्वतंत्र शासक घोषित किया। अंग्रेजों ने उसे मृत्युदंड के अतिरिक्त पूर्ण अधिकार अपने क्षेत्र पर दिए। वह 180 रुपये प्रतिवर्ष अंग्रेजी सरकार को नजराने के रूप में देता था। सन 1842 में कुछ गांव बेजा से लेकर कसौली में मिला दिए गए। इन गांवों के बदले में अंग्रेजी सरकार बेजा को 80 रुपये वार्षिक शुल्क अदा करती थी। सन 1901 बेजा रियासत की जनसंख्या मात्र 1181 थी। लाल ईंटों व बलुआ पत्थरों से बना किलानुमा राजमहल है। इसमें पहरेदारों के लिए गुमटियां बनी हुई हैं, जो शत्रुओं पर नजर रखने के उद्देश्य से बनी हुई थी। नए महल के साथ पुराना राजमहल भी है, लेकिन वह खंडहर बन चुका है। जानकारी के अनुसार नया वाला महल राणा मान सिंह ने अपने शासनकाल में बनवाया था। मान सिंह के पोते पूरनचंद का सन 1916 तक शासन रहा। इस रियासत के अंतिम शासक लक्ष्मीचंद सन उन्नीस सौ उनतालीस में गद्दी पर बैठे। उनका जन्म 21 मार्च 1916 को हुआ था। 15 अप्रैल 1948 को बेजा रियासत को सोलन का भाग बनाकर हिमाचल में मिला दिया गया। ये रियासत अदरक के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध थी। बेजा रियासत के अंतिम शासक लक्ष्मीचंद के बेटे टिक्का विजयचंद आज भी अपने परिवार सहित इसी राजमहल में रहते हैं। बेजा अब KotBeja पंचायत क्षेत्र के रूप में है। KotBeja में आज सीनियर सेकेंडरी स्कूल, दूरभाष केंद्र, डाकघर, पंजाब नेशनल बैंक, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जैसे कई सरकारी संस्थान कार्यरत है।
वहीं एक निजी स्कूल भी इस क्षेत्र में संचालित है। कोटबेजा क्षेत्र कृषि व नकदी फसलों के उत्पादन लिए भी जाना जाता है। टमाटर, रबी, अदरक, मटर, फ्रांसबीन के साथ साथ मक्की, गेहूं भी यहाँ मुख्य रूप से उगाई जाती है। कोटबेजा रियासत दो नदियों के बीच में स्थित है, जिससे यहाँ पर कृषि के लिए सिंचाई हेतु पानी की कमी नहीं है। औद्योगिक नगरी परवाणु से करीब 15 किलोमीटर, बद्दी बरोटीवाला की दूरी करीब 25 किलोमीटर है। यहाँ पर हर वर्ष मई जून माह में नई माता मेला लगता है।